हेलो गाईज वेलकम टो डिए असर यूडिव चैनल नोर गाईज फाइनली रेड्मी नोट इट प्रो लाँच हो चुका है जबर्दर स्प्राइज पॉइंट पे जबर्दर स्पेसिफिकेशन यहां पर शौमी ने प्रोवाइड करा है लेकिन आज के स्टुडियो में मैं आपको बताने वालो यहां पर टॉफ सेवन अमेजिंग रीजन्स कि क्यों आपको यहां पर रेड्मी नोट इट प्रो का इंडिया लाँच का वेट करना चाहिए एस वेल इसके यहां पर प्रोस के बारे में बात करूँगा और साथ में आपको दो कम्या भी बताने वालों यहां आप बुल सकते हैं रीजन नोट टू बाई कि क्यों आपको इफ़न को कंस्ट नहीं करना चाहिए तो सी बात पर कर देने एक वीडियो को लाइक यह वीडियो का लेके टार्गेट रखता हम अधार लाइक्स का एक वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं और वीडियो स्टार्ट करने से पर आपको बता दूए एक कोशन का जवाब देना चाहूंगा बहुत सारे लोग यह अपर हर वीडियो की नीचे कमेट सक्षिन में पूछें हैं रेड्मी नोकेट प्रो रेड्मी नोकेट इंडिया में कब लौँच होगा चलो चाइना में तो होगा सारी चीजे इंडिया में कब आएको इन्डिया में के जो इंडिया हैने मनु कुमार जैन उन्हेंट न्हें ट्Up क्वज है कि इंडिया में अथ हफते बाद आपको देखने मतलब आलमोस आप फकड़के चल सकते हो अक्टोबर की एंड में दिवाली के आस-पास आपको देखने को मिलेगा तो अच्छे खास है आपको दो महीने का यहाँ पर इंडिया लॉंच का वेट करना पड़ेगा तुक्यों कि अच्छा खासा टाइम में ता आप आराम से डिसि लॉकिंग डिवाइस अगर आप देखोगे तो डेफिनेटी बहुत ही आपको यह पसंद आने वाल है सेकेंड पॉइंट के बारे में बात करेगा क्यों आपको इसका वेट करना चाहिए तो यहाँ पर आपको आयर ब्लस्टर का फीचर देखने को मिलता है आयर ब्लस्टर य और मेरी तो हर ब्रेंट से यहाँ पर रिक्वेस्ट रहेगी कि अपने फोन में आयर ब्लस्टर के साथ में दिया करो चुकि शौमी कितने मतलब यह सारे फीचर जो है शौमी बहुत पहले से दिया कर रहा है और यहाँ पर अभी तक कि एन डिवी नोटेट प्रो में यहाँ यह फीचर को यहाँ पर जिन्दा रखा है तो यहाँ पर शौमी को यह थमस अप जाता है कि आयर ब्लस्टर का फीचर अभी भी स्मार्ट फोन पर रखा है स्किप नहीं करें स्पेशली रेडबी नोट सीरीज में तीसरे पॉइंट के बारे में बात करें जो कि आपको रेड इपुइट कूलिंग टेकनलोजी को स्टमाल करें अब आप फोन यूजर हूँ और इसमें भी आपको देखने को मिलते है तो अच्छा कासा यहाँ पर यह यहाँ पर हीट होने से बचा लेते हैं यह 14000 में शौमी ने यह टेकनलोजी अच्छा कस्टमर को ध्यान में रखते दे दिये कि में इसाफसा अगेन काफी बढ़िया बात है जो कि कोई भी मैनुफेक्चर आज की डेट में नहीं देता है चौते पॉइंट के बारे में बात करें तो यहाँ पर यह फन की परफॉर्मंस यहाँ पर आपको मीडिया टेक का ही लियो जी 90T का प्रोसेसर देखने को मिलता है चौके काफी जादा यहाँ पर पावरफुल है और स्नाप डेकन 710, 712 और स्नाप डेकन 730 को भी यहाँ पर यह बेंचमार्क स्कूर में बीट कर देता आराम से और काफी पावरफुल है और आप बताए जारा है PUBG जो है HDR ग्राफिक सेटिंग्स में खेल सकते हो तो इससे ही आप अंदाजा लगा सकते हो कितने केपेबल चिपसेट है और गेमर्स लोग के लिए तो स्पेशल यह बहुत भी बड़ी है चिपसेट रहने वाले है तो परफॉर्मेंस भी आइकेंस है कि 14,000 में वन अफ दी बैस परफॉर्मेंस वाले ही डिवाइस है अगर आपके परफॉर्मेंस भी चीए आपका बजट है टाइट 14,000 से 15,000 का तो डिफिनिटली आपको बोलूगा कि यह फोन का वेट कर लो बहुत यह एक्सिलेंट परफॉर्मेंस आपको देखने को मिलेगी में सिर्फ गेमिंग फोन निया कैमरा भी है आपको यहां पर यह फोन में काफी जबरदस्ट मिलेगा सेल्फी भी आपको 20 Megapixel की देखने को मिल चाएगी तो देखने में पर यहां पर यह फोन का वेट कर सकते हो सिक्स रीजन के बारे में बात करें कि क्यों आपको इफ़न का वेट करना चाहिए तो यहाँ पर इसकी बैटरी लाइफ यहाँ पर शौमी ने इंक्रीज करके यहाँ आपको साड़े चार हजार है मेंच की बैटरी दिये टाइप सी का फोट है एटीन वाट की चार्जिंग और बॉक्स में चार्जर देखने को मिलेगा तो और अगर आप यूस कर रहे हो साथ में लिक्विट कॉलिंग वगरा भी है तो बैटरी भी यहाँ पर अगर थोड़ा जादा द जो 664 वाला विरेंट है वो आपको 14,000 की प्राइस पॉइंट पर मिलता है और इंडिया में भी अगर आता है मैक्स तू मैक्स यहाँ पर जो इसकी प्राइस पॉइंट है कॉम्पटिशन इतना बढ़ चुका है मेरे हिसाफ से 14999 तब तब 15,000 मैक्स तू मैक्स आपको यह इ देखने को मिल रहा है और सारी चीज़े तिनी बढ़िया सी देखने को मिल रहे है 15,000 मैं अन्बीटेबल बन जाएगा अगर इंडिया में यह प्राइस पॉइंट पर आता है तो आप बात कहले है दो ऐसे भी रिजन से के कुछ कमिया आपको देखने को मिलती है क्योंकि सब लेकिन एक AMOLED डिस्पले दाल देते ना यह फोन परफेक्ट बन सकता था लेकिन शामीन अगेन IPS डिस्पले यूस करा तो अंदर फिलाल मेरे लिए यहां पर यह अच्छी चीज़ नहीं है पकि आप लोगों बहुत सारे लोगों को पता होगा क्या अच्छी अभी यह बुर देखने को मिल जाता है Redmi Note 3, Redmi Note 4, Redmi Note 5 Pro, Redmi Note 6 Pro, Redmi Note 7 Pro सारे में आपको hybrid डिकने को मिलता है और Xiaomi को समझना चाहिए, Vivo वाले triple card देते है, Realme वाले triple card है, Oppo वाले triple card है, Samsung triple card slot देता है, तो भाई इंडिया में जो user experience है यहाँ पर यहाँ दो sim के साथ में sd card लगाना हर बंदा पसंद करता है एक तो जियो sim रहता है और एक इसका personal पुराना नंबर रहेगा वह साथ में sd card लगाना पसंद करता है क्योंकि wowmy को अभी तक के समझ में नया है जान मुझ के करते है पता नहीं कैसे करते है लेकिन hybrid sword यहाँ पर यह फ। जो साथ में पर सकते हैoons यह फॉन का वेट करें हैं नहीं कर रहे हो और आपको क्या लगता है यह market को Q' kill कर पाएगा नहीं कर पाएगा और मेरी क्या सी लेगी वaggi बताना नीचे मुझे कमेंट्स में हैं तो लाइक करें शेर करें चैनल को सब्सक्राइब कर देना फिर ताफसे लिए किसी वीडियो में जब तक के लिए थैंक यू